चलो दोस्तों, आज हम बात करते हैं, बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक में हम बात करेंगे Hydrogen Sulphide. दोस्तों, आपकी इंडस्ट्री में Hydrogen Sulphide अगर यूज़ हो रहा है तो आपको समझना होगा इसके hazards क्या हैं, इसके प्रिकॉशन क्या हैं, भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब मैं बात करूं अगर Hydrogen Sulphide को, दोस्तों आप इसको H2S S भी बोल सकते हो, आप सेवर गैस भी इसको बोल सकते हो एंड स्वैम्प गैस, और इसको स्टीम डैम बोलते हैं। तो आप किसी भी नाम से आप समझ सकते हो। तो अगर आप एग्ज़ाम दे रहे हो या एग्ज़ाम कंडक्ट कराते हो तो डेफिनेटली आप यहाँ पे इस क्वेश्चन को रख सकते हो। तो यहाँ पे अगर हम बात करें दोस्तों H two F S, H two S जो हमारा Hydrogen Sulphide है, बहुत ही ज़्यादा highly flammable and toxic gases है। टॉक्सिक मतलब इतना ज़्यादा पॉइजनस है। अगर मैं इसके बाद इसमें थोड़ा सा आपको बताऊं कि Hydrogen Sulphide जो यूज़ होता है कौन सी इंडस्ट्री में ऑलमोस्ट यूज़ होता है, कौन सी इंडस्ट्री में आप काम कर रहे हो कि वहाँ पे Hydrogen Sulphide यूज़ हो रहा है। तो सबसे पहले इंडस्ट्री की बात करें Hydrogen Sulphide के लिए, तो दोस्तों डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्री होती है जहाँ पे इसको यूज़ किया जाता है। अगर आप ऑयल इंडस्ट्री में काम कर रहे हो डेफिनेटली इसे यूज़ किया जाता है ऑयल इंडस्ट्री में। अगर आप किसी मैन्युफैक्चरिंग में हो या माइनिंग में काम कर रहे हो तो डेफिनेटली ये यूज़ होता है H2S है। टैनिंग की बात करें तो टैनिंग भी हमारा यूज़ होता है एच टू एफ एस। और पल्प और पेपर की बात करें, कुछ ऐसी इंडस्ट्री होती है जहाँ पे हम वुड या पल्प जो होते हैं हमारे वुडन पीस होते हैं, इसको यूज़ करके हम प्रोडक्ट बनाते हैं, कोई शीट के लिए बनाते हैं, कोई प्रोसेस सीट होती है जो रूफ सीट होती है उसके लिए हम यूज़ करते हैं। तो ये हमारा ये इंडस्ट्री है। प्रोसेसिंग के लिए सारा हम यूज़ करते हैं। एंड रेयन मैन्युफैक्चरिंग, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो हम यूज़ करते हैं इंडस्ट्री में Hydrogen Sulphide. अब दोस्तों अगर Hydrogen Sulphide आपकी इंडस्ट्री में यूज़ हो रहा है तो आपको इससे बहुत ही ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम डिसीज़ हो सकती है। अब इसके पीछे रीज़न क्या है, सेवर हो गया, जैसे कि अंडरग्राउंड सेवर है, मैनुअल पिट्स जा रहा है, वेल वाटर है, या फिर कोई ऑयल गैस इंडस्ट्री के अंदर आप काम कर रहे हो, वेलकोनो नाम का जैसे आपने नाम सुना होगा, ठीक है। तो इसके अंदर हैवी जो एयर होती है वो हमारी Hydrogen Sulphide होती है। ये क्या होती है, कलेक्ट होती है। जब कलेक्ट होती है तो ये क्या करती है, एक इनक्लोज्ड चैम्बर या स्पेस के अंदर या मैन होल के अंदर या फिर Confined space या अंडरग्राउंड कोई भी एक्टिविटीज़ हो रही है, प्रेजेंट होता है ये हमारा Hydrogen Sulphide, ठीक है। जैसे Confined space की बात करें तो डेफिनेटली आप क्यों work permit लेते हो, क्यों? क्योंकि वहाँ पे कोई टॉक्सिक गैस ना हो। तो क्या ये टॉक्सिक गैस नहीं है, टॉक्सिक गैस है, H2S है, H2S Hydrogen Sulphide अगर वहाँ पे है तो आप अलाउ नहीं करोगे, सबसे पहले उसकी क्लीनिंग करोगे, then allow करोगे inside the confined space. तो ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है inside the industry precaution. As a safety professional आपको ये पता होना चाहिए कि हम कैसे इसके अगेंस्ट प्रिकॉशन ले सकते हैं। H2S अगर है वहाँ पे तो आपको सारा हजार्डस या फिर जिसको हम बोलते हैं Hazard process जितना भी अप्लीकेबल करना होगा, इसका जो आईएसओ अगर आप इसकी चेकलिस्ट निकालोगे तो इसके मल्टीपल्स पॉइंट होंगे, राइट। तो हमें ये सब सारा कुछ फाइंड आउट करना है। इसके बाद अगर हम थोड़ा सा डेप्थ में और बात करें इसी के अगेंस्ट कि इसके जो पोटेंशियल है क्या-क्या इफेक्ट कर सकते हैं बॉडी में, हेल्थ में इसके क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकते हैं इस Hydrogen Sulphide के कारण। डेफिनेटली इंडस्ट्री में काम कर रहे हो, वर्कर्स काम कर रहे हैं, मैनुअली इसको हैंडलिंग कर रहे हैं या फिर कोई प्रोसेस में काम हो रहा है, अगर लीकेज होता है तो सबसे पहला जो कारण होगा वो इनहेलेशन, मतलब आप उसको सांस के द्वारा ले रहे हो, अंदर ले रहे हो। अभी शॉर्ट टर्म तो है नहीं, एक बार लेने से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप डेली उसी काम को कर रहे हो सुबह आठ बजे से दस बजे तक, तो डेली आपके अंदर जा रहा है। This is not for the short term, ये लॉन्ग टर्म डिसीज है। ऐसे ही स्किन में कॉन्टेक्ट में आ रहा है बार बार आपके, तो ये भी एक रीज़न है कि इसका Hydrogen Sulphide आपके स्किन को डैमेज कर देगा। आई में कॉन्टेक्ट होता है डेफिनेटली, अब आई में भी गया तो आपकी आँख खराब होती है। अब सेफ्टी ऑफिसर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है एज पर फैक्ट्री एक्ट या फिर बीओसीडब्ल्यू एक्ट, इंडस्ट्री में यूज और आपके पास आई वॉश वाटर होना चाहिए, आई वॉश शावर होना चाहिए, सारे first aid के ट्रीटमेंट होने चाहिए, सारा कुछ आ जाएगा। इंजेक्शन मतलब इंजेस्ट करना, मतलब उसने पी लिया, उसको खा लिया, डाइजेस्ट कर लिया, राइट। तो कुछ ऐसे भी वर्कर्स होते हैं जो कुछ अनवांटेड टाइप की एक्टिविटीज़ करते हैं, तो ये भी एक रीज़न है कि इसका injects. Effect of the long term, अब देखो यहाँ पे लॉन्ग टर्म मैंने बात किया, not for the short term disease. अब क्रोनिक डिसीज मतलब क्या है, इसका कोई इलाज भी नहीं है। फिर अगर धीरे धीरे आप इनहेल कर रहे हो, स्किन में आपके जा रहा है, आपको पता भी नहीं चल रहा है, तो ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है। तो ये एज अ प्रोफेशनल आपको प्रिकॉशन देना है, training प्रोवाइड करना है as a safety professional. Carcinogenicity, अब यहाँ पे दोस्तों एक बात ध्यान से सुनना कि जैसे ही आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए इनहेल कर रहे हो तो आपको ना पता भी नहीं चलेगा कि इसकी वजह से आपको कैंसर हो गया, right. So this is very very dangerous hydrogen sulphide. अब इंडस्ट्री में आप काम कर रहे हो तो अगर मान के चलो Hydrogen Sulphide जहाँ पे यूज़ हो रहा है, कोई फायर extinguisher वहाँ पे पड़ी हुई है या फिर आग लग जाता है तो उसको आप कैसे एक्सटिंग्विश करोगे? सूटेबल फायर extinguisher क्या-क्या होना चाहिए? डेफिनेटली आपकी इंडस्ट्री में कार्बन डाइऑक्साइड होना चाहिए, ड्राई chemical पाउडर होना चाहिए, कुछ कॉमन फायर extinguisher है चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो with the help of this fire extinguisher आप उसको स्प्रे कर सकते हो, वाटर हो गया, फॉर्म हो गया, इसको आप ईजिली क्या कर सकते हो, एक्सटिंग्विश कर सकते हो। तो ये बातें आपको समझनी होगी। ये कोई शॉर्ट टर्म नहीं है, लॉन्ग टर्म की डिसीज़ है। और Hydrogen Sulphide अगर यूज़ हो रही है आपकी इंडस्ट्री में तो कुछ ना कुछ वहाँ पे आपको प्रिकॉशन लेना होगा। आप इसके मैनुअल पे जाओगे Hydrogen Sulphide, इसमें इसका टी डब्ल्यू ए जिसको बोलते हैं टाइम वेटेड एवरेज, इसका जो पी पी एम कितना होता है, पार्ट्स पर मिलियन, सारा कुछ मैं आपसे बात करूंगा डेप्थ लेवल पे, ठीक है। अभी आप यहाँ पे समझो एज अ सेफ्टी प्रोफेशनल एक प्रिकॉशन हमें कैसे लेना चाहिए, क्या-क्या डेंजरस, क्या-क्या इंजेक्ट कर सकता है, क्या-क्या हजार्डस इवेंट्स हो सकते हैं इस Hydrogen Sulphide में।
ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल होगी। आज के लिए ही इतना ही रखता हूँ इस वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, दुआओं में याद रखना और अपना ख्याल रखना।